नमस्कार दोस्तों, the GS platform YouTube channel में आपका स्वागत है। तो देखिए, आज आपको पता ही चल गया होगा कि बेसिक शिक्षा परीक्षा की पाठ्यक्रम में संस्कृत को भी शामिल कर लिया गया है। तो आज का वीडियो संस्कृत के रिलेटेड है। तो इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप हमारे इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे कि आपको नई वीडियो मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं संस्कृत की इस वीडियो को। तो देखिए, यहाँ पर संस्कृत का मैंने पहला पार्ट बनाया है, पूरा वीडियो देखकर आप बताएंगे कि आपको कैसा लगा, ठीक है। तो देखिए, संस्कृत में क्या होता है कि संस्कृत व्याकरण में सबसे पहले आपको शब्द रूप, धातु रूप, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, वचन, ये सब सीखने होंगे और इन्हीं सब चीज़ों को सीखने के बाद ही आप संस्कृत व्याकरण में अनुवाद कर सकेंगे, क्योंकि अनुवाद करने पर ही आप सही से संस्कृत का व्याकरण सही से कवर कर पाएंगे और वही आपका एक अंतिम लक्ष्य है। तो संस्कृत व्याकरण में अनुवाद सीखने से के पहले आपको ये सब चीज़ें सीखनी होंगी। तो सबसे पहले हम आज देखेंगे शब्द रूप, ठीक है। तो शब्द रूप का जो टॉपिक है वो दो तीन वीडियो में कवर हो पाएगा। तो सबसे पहले आज की इस वीडियो में चलो देखते हैं शब्द रूप। तो देखिए, संस्कृत में पहली तो बात तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि हिंदी में और अंग्रेजी में और संस्कृत में काफ़ी अंतर है। जैसा कि हम जानते हैं कि इंग्लिश में एक वचन होता है और बहुवचन होता है, इसमें द्विवचन नहीं होता है, लेकिन संस्कृत में द्विवचन भी होता है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। संस्कृत में तीन लिंग होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग तथा नपुंसकलिंग, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग तथा नपुंसकलिंग। देखिए, ट्रांसलेशन सीखने से पहले मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि यहाँ पर जो भी पॉइंट दिए जा रहे हैं वो एक एक नंबर के क्वेश्चन में भी सीधे सीधे आ सकते हैं। जैसे आपसे पूछा जा सकता है संस्कृत में तीनों वचनों के नाम लिखिए, तो आपको इस तरह से आंसर लिखना होगा, ठीक है। और बाकी का जो भी आपका चल रहा है वो तो आपको सीखना ही है। आगे देखिए, कारक संबंध प्रदर्शित करने वाली संबोधन सहित कुल आठ विभक्तियां होती हैं। तो इस देखिए लाइन में बताया गया है कि विभक्ति क्या है और विभक्ति के कितने चिन्ह हैं। तो देखिए, जो भी हम सीखते हैं, जो भी ट्रांसलेशन वहाँ पे हम करेंगे, अनुवाद करेंगे, तो उसमें विभक्ति का बहुत ही बड़ा योगदान है। संस्कृत में विभक्तियों को सीखना जरूरी है। तो आठ विभक्ति हैं, प्रथमा, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी और संबोधन, ठीक है। इन विभक्तियों को आपको सीखना है। इन विभक्तियों को सीखने से आप क्या हो जाएगा कि जो अनुवाद करते हैं उनमें जो कारक चिन्ह होते हैं उसी के अनुसार विभक्ति के हम रूप लिखेंगे। जैसे यहाँ पर लिखा है कर्ता, यानी प्रथमा विभक्ति में ने चिन्ह होता है, द्वितीय विभक्ति में को चिन्ह होता है, तृतीया में से, चतुर्थी में के लिए, पंचमी में से और षष्ठी में काकी के रारी रे, सप्तमी में मैं और संबोधन में है। तो इन कारक चिन्हों को पहचान कर ही आप विभक्ति के किसी भी रूप को लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है ने, यानी अगर हम सेंटेंस बोलें राम ने रावण को मारा, तो ये ने जो लिखा हुआ है इसी के आधार पर हम पहचानेंगे यहाँ प्रथमा विभक्ति यूज होगी, ठीक है। या फिर दूसरा सेंटेंस अगर हम बात करें कि राम को प्यास लगी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए को शब्द दिया गया है तो इसका मतलब यहाँ पे विभक्ति यूज होगी, ठीक है। या फिर राम ने रावण को मारा, तो यहाँ पे को शब्द जो दिया गया है वो द्वितीया का रूप होगा, ठीक है। तीसरा जैसे मान लो सेंटेंस बात करें कि राम डंडा से कुत्ते को पीटता है, तो देखिए यहाँ पर जो से शब्द दिया गया है इससे हम पहचानेंगे यहाँ पे तृतीया विभक्ति यूज होगी, ठीक है। राम परीक्षा पास करने के लिए पढ़ रहा है, तो देखिए इस सेंटेंस में क्या है, के लिए, तो इस के लिए कारक चिन्ह के आधार पर हम पहचानेंगे यहाँ पे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होगा, ठीक है। राम पेड़ से गिर गया है या पत्ता पेड़ से गिरता है, तो देखिए अलग होने के लिए से शब्द यूज होगा, तो यहाँ पर देखिए पंचमी विभक्ति होगी। तो इस तरह से कारक चिन्ह काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो विभक्ति को अच्छी तरह से सीखने के लिए विभक्ति और उसके सामने वाला जो मैंने कारक चिन्ह लिखा है वो सभी आपको याद करना होगा अच्छी तरह से, ठीक है। ध्यान रखेंगे ये आगे आने वाले व्याकरण में और आगे आने वाले अनुवाद में बहुत ही हेल्पफुल होंगे, ठीक है। तो चलिए आगे और देखते हैं। वचन, लिंग तथा विभक्ति के आधार पर, वचन, लिंग तथा विभक्ति, इन तीनों चीज़ों का आपको बहुत ही अधिक केयरफुली तरीके से ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो वचन, लिंग तथा विभक्ति के आधार पर आधार पर संज्ञा शब्दों के रूप बदलते रहते हैं, ठीक है। कोई भी शब्द है जैसे राम है, ठीक है, या कोई भी, तो उसका वचन के अनुसार और लिंग के अनुसार, विभक्ति के अनुसार उसके शब्दों के रूप बदलेंगे। तो आगे हम देखें उनको, देखेंगे उनको। तो पहले हम एक विभाजन देखते हैं, ठीक है। उनको पढ़ने से पहले, विभक्तियों के रूपों को पढ़ने से पहले तीन चीज़ों को हम समझाना चाहेंगे। जैसे पहला है इसमें, जिन शब्दों का अंतिम स्वर आ होता है, ठीक है, आ, जिन शब्दों का अंतिम स्वर आ होता है उन्हें अकारांत कहते हैं। जैसे बालक, बालक की अगर हम एक एक वर्ण को विच्छेद करेंगे तो पाएंगे, तो ये ब, आ, ल, आ, क और ए, ठीक है, तो अंत में ए है। राम में देखिए रा, आ, मैं, ए, तो देखिए लास्ट में आ दिया गया है। इसी प्रकार जो भी होंगे ऐसे शब्द जिनके लास्ट में अ होगा तो वे अकारांत कहलाएंगे, और जिन शब्दों का अंतिम स्वर ई होगा वो इकारांत कहलाएंगे। जैसे मति हरि, तो देखिए मति हरि में जब हम इन शब्दों के वर्णों का विच्छेद करेंगे तो अंत में देखिए ई आता है दोनों की अंत में, ठीक है, आप देख सकते हैं अच्छी तरह से लिखा हुआ है। और जिन शब्दों का अंतिम स्वर उ होता है उन्हें उकारांत कहते हैं, ठीक है। तो उन शब्दों के अंत में क्या होता है, उ आता है जब उनका विच्छेद करेंगे। जैसे शिशु को हम विच्छेद करेंगे तो एक सा है और इसमें एक ई है, फिर से एक सा है और अंत में उ है। तो अंत के जो सर्कल में मैंने बंद किए हैं, ये जो गोले में बंद किए हैं, इन्हीं शब्दों के आधार पर आप पहचानेंगे कि अकारांत क्या होते हैं, इकारांत क्या होते हैं, उकारांत क्या होते हैं, ठीक है। आपसे इस तरह से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, एक एक प्रश्न के रूप में, एक एक प्रश्न के रूप में पूछा जा सकता है कि अकारांत क्या होते हैं और उनका एक उदाहरण दीजिए, तो आप इस तरह से पूरा पूरा लिख सकते हैं, आपका कार्य हो जाएगा। इकारांत किसे कहते हैं, तो ये परिभाषा लिख सकते हैं, जिन शब्दों के अंत में ई होता है इकारांत कहलाते हैं, और दो उदाहरण दे सकते हैं, ठीक। तो ये अकारांत, इकारांत और उकारांत हो गए। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अकारांत पुल्लिंग शब्द राम, अकारांत पुल्लिंग शब्द में हम देखेंगे आज राम की सभी विभक्तियों के बारे में, ठीक है। आज केवल हम राम की विभक्ति के बारे में चर्चा करेंगे। आगे आने वाली वीडियो में इकारांत, उकारांत और भी कुछ विभक्तियों के बारे में डिस्कशन करेंगे, तब अंतिम उद्देश्य के रूप में हम अनुवाद पर पहुंच पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं विभक्ति राम की। तो चलिए देखिए यहाँ पर विभक्ति एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। तो राम का यहाँ पे उदाहरण दिया गया है। देखिए प्रथमा विभक्ति में रामः, रामो, रामाः। द्वितीया में देखिए रामम, रामो, रामान। तृतीया में देखिए रामेण, रामाभ्याम, रामः। चतुर्थी में देखिए रामाय, रामाभ्याम, रामेभ्य। पंचमी में देखिए रामात, रामाभ्याम, रामेभ्य। षष्ठी में देखिए रामस्य, रामयो, रामाणाम। सप्तमी में देखिए रामे, रामयो, रामेशु। और संबोधन में देखिए हे राम, हे रामाओ, हे रामा। तो देखिए अब आपको किसी भी तरीके से बाई हुक और by crook means any means, किसी भी तरीके से आपको राम की इन विभक्तियों के सभी रूपों को याद कर लेना होगा, वो आपकी जिम्मेदारी है। अगर आप ये याद नहीं कर पाते हैं तो आपका ट्रांसलेशन नहीं हो पाएगा और कोई भी क्वेश्चन आपका सॉल्व नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये चीज़ें आपको याद ही करनी पड़ेंगी, किसी भी तरीके से आप याद करिए। हाँ ये ज़रूर है कि कुछ तरीके हो सकते हैं याद करने के, कुछ ट्रिक्स हो सकती हैं, तो वो देखिए यहाँ पे बताएंगे। उससे पहले एक चीज़ देख लीजिए, संस्कृत में जितने भी शब्द रूप हैं सभी के तो अलग-अलग याद करना मुश्किल है, तो एक आधार पे, जैसे ये अकारांत का था पुल्लिंग शब्द में, राम क्या है पुल्लिंग शब्द और अकारांत में है, तो अकारांत में पुल्लिंग शब्द के जितने भी शब्द होंगे उन सभी की जो यहाँ पे दिया गया है विभक्ति इसी प्रकार की ही होगी, ठीक है। जैसे बालक शब्द है, सूर्य शब्द है, चंद्र शब्द है, जन शब्द है, पुत्र, ईश्वर, तो ये सभी शब्द जो अकारांत में है, पुल्लिंग में है, तो इन सभी की विभक्ति रूप इसी प्रकार से बनेंगे जैसे राम के बने हुए। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि इन सभी के अलग-अलग याद नहीं करने हैं, बस आपको शब्द को पहचानना है कि ये अकारांत है कि इकारांत है, पुल्लिंग में है या स्त्री में, ठीक है। तो देखिए पुल्लिंग शब्द में अकारांत का एक उदाहरण राम के रूप में यहाँ पे दिया गया है, इतने सभी रूप दिए गए हैं अकारांत में, पुल्लिंग में। तो उसी प्रकार के जो भी शब्द होंगे अकारांत और पुल्लिंग के, तो उनका सभी का इसी प्रकार से बनेगा। जैसे बाल, यहाँ पे राम लिखा है रामः, तो अगर बालक का बनाएंगे तो बालकः हो जाएगा, ठीक है।
अगर बालक का हम द्विवचन बता, बता बनाना चाहेंगे तो बालकौ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए रामऊ हो गया है, रामऊ तो यहाँ पे बालकऊ हो जाएगा, ठीक है। जैसे राम का बहुवचन है प्रथमा विभक्ति में रामाह, तो वहाँ पे बालकाह हो जाएगा। तो इसी प्रकार से इन सभी के रूप आप बना सकते हैं, ठीक है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि कोई भी शब्द अकारांत है कि इकारांत है। तो अकारांत और इकारांत की पहचान मैंने आपको बता ही दी है कि इस तरह से यहाँ पे अभी रूल बताए गए थे कि किस तरह से आपको अकारांत और इकारांत बनाने हैं, ठीक। तो ये चीज़ आपको बताई जा चुकी है। और दूसरी बात, अकारांत पुल्लिंग शब्द जो भी है वे सभी इसी प्रकार से बनेंगे। तो देखिए अंत में मैं यही बताना चाहूँगा कि ये जितने भी शब्द हैं राम के अनुसार बनेंगे। और अब देखिए कुछ ट्रिक्स मैं कह सकता हूँ या कुछ समानता के आधार पर नियम बनाए गए हैं, उनको मैंने ट्रिक नाम दे दिया है, बस आप ध्यान रखेंगे इस चीज़ को तो वो समझ में आ जाएगी। देखो पहला है, सप्तमी के बहुवचन के अंत में सु या सु का प्रयोग होता है। देखो सप्तमी के बहुवचन, देखो सप्तमी ये दिया गया है विभक्ति और इसके बहुवचन यानी तीसरे वाली कॉलम में देखो सु दिया गया, रामेशु। तो हर बार किसी भी शब्द के सप्तमी के बहुवचन में ये शब्द आएगा, ठीक है। आगे देखिए षष्ठी के बहुवचन के अंत में नाम या राम शब्द का प्रयोग होता है, ठीक है, नाम या राम। तो देखिए षष्ठी के बहुवचन के अंत में नाम या राम, तो देखिए यहाँ पे राम दिया गया है, णा दिया गया है, उस पर आ का डंडा है और आ का मात्रा है मतलब, और माँ दिया गया है तो राम दिया गया है। कहीं कहीं नाम दिया जाएगा तो ये एक ट्रिक मान सकते हैं या एक रूल है, ठीक है। आगे देखिए चतुर्थी तथा पंचमी के बहुवचन के रूप एक जैसे होते हैं, तो देखते हैं चतुर्थी तथा पंचमी के बहुवचन के रूप एक जैसे होते हैं। देखो है कि नहीं, रामेभ्या रामेभ्या बिल्कुल एक जैसे हैं, तो यहाँ पे इस नियम की पुष्टि होती है, ठीक है, बिल्कुल सही है। तो देखो याद करने का एक तरीका है, आप याद कर सकते हैं, चतुर्थी पंचमी के बहुवचन रूप एक ही जैसे हैं। और देखिए संबोधन के द्विवचन तथा बहुवचन प्राय प्रथमा के द्विवचन और बहुवचन की बातें होती है, यानी देखो संबोधन जो है उसका द्विवचन और बहुवचन प्रथमा के द्विवचन और बहुवचन के बराबर होंगे। तो देखते हैं, देखो संबोधन के द्विवचन और बहुवचन हे छोड़कर, हे शब्द को छोड़कर, ठीक है, वो प्रथमा के द्विवचन और बहुवचन के बराबर हैं। देखिए रामाओ, तो यहाँ पर भी देखो रामाओ दिया गया है, रामाह दिया गया है, तो देखिए यहाँ पर भी रामाह दिया गया है। तो ये सब सिमिलैरिटीज हैं, समानताएं हैं, इनके आधार पर यहाँ पे ट्रिक लिख दिया गया है। तो बस आप इस चीज़ को मतलब समझ लेंगे, याद करने का एक तरीका है। लेकिन यहाँ पर देखिए वीडियो को हम आ, समाप्त करना चाहेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो भी यहाँ पे अकारांत में पुल्लिंग शब्द में विभक्ति दी गई हैं उन सभी की सिमिलैरिटी में आपको याद कर लेना है, और इसी आधार पर आपको जो भी शब्द अकारांत में होंगे जैसे बालक, सूर्य, चंद्र, जन, पुत्र, ईश्वर, सभी का इसी के अनुसार ही आप बना लेंगे, बिल्कुल ठीक है, कन्वर्ट करके। तो अब आगे देखिए हम अगली वीडियो में इकारांत और उकारांत के बारे में चर्चा करेंगे। तो अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो पसंद आई या नहीं।
तो तब तक के लिए नमस्कार।